जय हिंद। दोस्तों, आज की वीडियो में बैंक की तरफ से आने वाले कुछ best mutual fund के बारे में मैं आप सभी को बताऊंगा। देखिए, बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना होता है कि जब भी हमें म्यूचुअल फंड में निवेश करना हो तो bank wale mutual fund में हमें निवेश करना चाहिए। तो सबसे पहले तो एक बात मैं क्लियर कर दूं कि अगर आप bank wale mutual fund में निवेश कर रहे हैं या फिर नॉन बैंकिंग वाले म्यूचुअल फंड में निवेश कर रहे हैं तो इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। हमारे इंडिया में दो तरह के एमसी है, एक वो एमसी जिसे बैंक मैनेज करती है, bank wale mutual fund है, और दूसरे वो एमसी जो नॉन बैंकिंग है, वो बैंक नहीं है, सिर्फ एएमसी का बिजनेस करती है और म्यूचुअल फंड के धंधे में है। तो अगर आप नॉन बैंकिंग वाले म्यूचुअल फंड में निवेश करें या फिर बैंकिंग वाले म्यूचुअल फंड में निवेश करें, इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन हाँ, अगर आप bank wale mutual fund में निवेश करते हैं तो एक बात का आपको फायदा हो सकता है। आपने देखा होगा कि बैंक का प्रेजेंट हर जगह पर रहता है, तो कभी भी आपको कोई दिक्कत हो तो बैंक में जा करके आप सोल्यूशन ले सकते हैं। बहुत हद तक आपकी समस्या का सोल्यूशन वहां से मिल जाएगा, नहीं तो कम से कम ये तो जरूर पता चल जाएगा कि आपके समस्या का सोल्यूशन कहाँ मिलेगा, कहाँ पे आपको जाना होगा। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए मैं आज की वीडियो में आप सभी को bank wale mutual fund के बारे में बताऊंगा, जो अपनी कैटेगरी के one of the best mutual fund है। लेकिन अगेन एक बार फिर से बोल दूं कि म्यूचुअल फंड बैंक वाला हो या फिर नॉन बैंक वाला हो, इस बात से ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो आज की वीडियो हमेशा की तरह बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी से कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में, आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं अनवर अंसारी, चलिए पेश करते हैं। तो अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कुछ बेस्ट बैंक की तरफ से आने वाले म्यूचुअल फंड का नाम लिख रखा है। अब ऐसा नहीं कि जितने स्कीमों का नाम मैंने यहाँ पे लिखा है उतना ही स्कीम इन बैंकों के पास है, ऐसी नहीं है। इनके पास और भी म्यूचुअल फंड की स्कीमें हैं जो अपनी कैटेगरी के one of the best mutual fund की स्कीमें हैं। इन फंड का नाम मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि ये फंड मुझे पसंद है और मेरा उद्देश्य ये था कि आज की वीडियो में मैं जिस फंड के बारे में आप सभी को बताऊं उन फंड में लॉन्ग टर्म्स के लिए निवेश किया जा सके और उसमें लॉन्ग टर्म्स में निवेश करके अच्छा खासा कैपिटल गेन किया जा सके या फिर अच्छा खासा कॉर्पस बनाया जा सके। और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ फंड आपको पसंद होंगे जो इस लिस्ट में शामिल नहीं होंगे, तो आर्ग्यू मत कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइएगा। अगेन बता दूं कि जो बैंकों वाले म्यूचुअल फंड है जो मुझे पसंद है, उन म्यूचुअल फंड की स्कीमों का नाम मैंने यहाँ पे लिखा है। तो अपनी बात की शुरुआत सबसे पहले एसबीआई की तरफ से आने वाले म्यूचुअल फंड से करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे SBI small cap fund की। देखिए, जो SBI small cap fund है ना, इसका परिचय देने का जरूरत नहीं है। मुझे लगता है कि ज्यादातर निवेशकों के पोर्टफोलियो में SBI small cap fund तो होगा ही होगा, लेकिन SBI small cap fund में फिलहाल कुछ समय से हमें अच्छा परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन मुझे उम्मीद है कि ये फंड अपने परफॉर्मेंस को पहले की तरह ही कर लेगा। और दूसरी दिक्कत यह है कि SBI small cap fund में आप लमसम नहीं कर सकते हैं। तो इन दोनों बातों को ध्यान में रख करके ही SBI small cap fund में निवेश कीजिएगा। लेकिन मुझे लगता है कि SBI small cap fund small cap category का one of the best small cap fund है।
दूसरा fund SBI Magnum mid cap fund, इस फंड को भी परिचय देने की जरूरत नहीं है, इस फंड के लिए ज़्यादा कुछ कहने के लिए जरूरत नहीं है, बहुत ही शानदार फंड है मिड कैप कैटेगरी का। अगर आपको मिड कैप चाहिए होगा और स्टेट बैंक का चाहिए होगा या फिर बैंक वाला चाहिए होगा तो one of the best mid cap fund आपके लिए साबित हो सकता है SBI Magnum mid cap fund. तीसरा फंड भी एसबीआई की तरफ से ही है, एसबीआई कॉन्ट्रा फंड। अब ये एसबीआई कॉन्ट्रा फंड काम कैसे करता है? एसबीआई कॉन्ट्रा फंड ऐसे स्टॉक्स में निवेश करता है जिन स्टॉक्स को stock market ने किसी कारण से अवॉइड करके रखा है, लेकिन उनका फंडामेंटल टेक्निकल अच्छा है, आगे आने वाले समय में उसमें अच्छा खासा ग्रोथ आ सकता है। इस तरह के स्टॉक्स में एसबीआई कॉन्ट्रा फंड निवेश करता है। तो एसबीआई की तरफ से तीन फंड है, लेकिन ऐसा नहीं कि एसबीआई की तरफ से जो तीन फंड मैंने लिखा है यही बस बेस्ट है, और भी फंड बेस्ट है। अगर आपको टैक्स सेविंग के लिए कोई फंड कंसीडर करना होगा तो एसबीआई का आप long term equity fund consider कर सकते हैं, उसमें आपको एट्टी सी का बेनिफिट मिलता है। और एक और फंड है एसबीआई की तरफ से आने वाला है, एसबीआई इक्विटी हाइब्रिड फंड, जो कि एक डेट फंड है। अगर आपको एसडब्ल्यूपी करना होगा, रेगुलर पेंशन प्लान करना होगा, तो आप एसबीआई का इक्विटी हाइब्रिड फंड कंसीडर कर सकते हैं। मेरे ख्याल से अगर आपको लॉन्ग टर्म में पैसा बनाने के लिए निवेश करना होगा तो ये तीन फंड है एसबीआई का, इनमें से कोई आप कंसीडर कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे एचडीएफसी बैंक की तरफ से आने वाले म्यूचुअल फंड की। तो सबसे पहला फंड है HDFC small cap fund. इस फंड को भी परिचय देने की जरूरत नहीं है, ये फंड भी मुझे लगता है कि ज़्यादातर लोगों के पास होगा। दूसरा फंड है HDFC mid cap opportunities fund, again ऐसा फंड कि जिसको परिचय देने की जरूरत नहीं है, ज़्यादातर लोगों के पोर्टफोलियो में होगा। तीसरा फंड भी इनका बहुत ही शानदार फंड है, HDFC flexi cap fund. Flexi cap category का वन ऑफ द बेस्ट ये फंड है, अगर आप चाहें तो एचडीएफसी के भी इन फंड में निवेश कर सकते हैं। और एचडीएफसी की तरफ से आने वाला एक फंड मुझे और भी पसंद है, HDFC balance advantage fund. अगर आपको रेगुलर पेंशन के लिए एसडब्ल्यूपी करने के लिए कोई फंड कंसीडर करना होगा तो एचडीएफसी का बैलेंस एडवांटेज फंड आप कंसीडर कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे आईसीआईसीआई की तरफ से आने वाले कुछ म्यूचुअल फंड की। तो आईसीआईसीआई का जो मुझे म्यूचुअल फंड पसंद है वो ICICI Pru small cap fund है पसंद है। स्मॉल कैप कैटेगरी का one of the best fund है, इसको भी परिचय देने की जरूरत नहीं है। और दूसरा fund ICICI Pru value discovery fund है। ये फंड भी ठीक एसबीआई कॉन्ट्रा की तरह ही काम करता है। एसबीआई कॉन्ट्रा और ये जो ICICI Pru value discovery fund है, इसमें कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, स्टॉक्स का अंतर हो सकता है, लेकिन दोनों को काम करने का जो स्ट्रेटजी है वो एकदम से सिमिलर है। बस यहाँ पे कॉन्ट्रा और वैल्यू में फर्क है, लेकिन इनका जो पोर्टफोलियो एलोकेशन है या फिर जिस तरह से इन्वेस्ट करते हैं दोनों ही सिमिलर है। तो एसबीआई कॉन्ट्रा या फिर आईसीआईसीआई की तरफ से आने वाला ICICI Pru value discovery fund आप कंसीडर कर सकते हैं। और आईसीआईसीआई की तरफ से एक और फंड आता है जो ICICI multi asset allocation fund है। वो फंड अगर आप चाहें तो रेगुलर पेंशन के लिए या फिर एसडब्ल्यूपी कह सकते हैं, इसके लिए कंसीडर कर सकते हैं। वो फंड भी मुझे बहुत ही पसंद है।
अब आप कोटक का देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे एक ही फंड लिखा है, ऐसा नहीं कि एक ही फंड इनका अच्छा है और भी फंड अच्छा है, लेकिन कोटक के तरफ से मुझे एक फंड पसंद है, कोटक स्मॉल कैप फंड। अगर आप इस फंड को चाहें तो कंसीडर कर सकते हैं। अब यहाँ पे आता है हमारा Axis small cap fund. Axis की तरफ से आने वाले दो फंड मुझे पसंद है, एक्सिस स्मॉल कैप फंड और दूसरा एक्सिस मिड कैप फंड। कुछ दिन पहले इनका जो परफॉर्मेंस था वो उतना शानदार नहीं था, लेकिन फिलहाल में देखने को मिल रहा है कि इन दोनों ही फंड का परफॉर्मेंस ठीक ठाक हो रहा है। और एक्सिस की तरफ से जो एक्सिस फोकस आता है, एक्सिस ब्लू चिप फंड आता है, उसका भी, भी परफॉर्मेंस ठीक नहीं है, जितना अच्छा होना चाहिए था उतना अच्छा नहीं है। लेकिन अगर आप एक्सिस की तरफ से कोई फंड लेना चाहते हैं तो मेरे ख्याल से ये दो फंड कंसीडर कर सकते हैं। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे चार बैंक की तरफ से, सॉरी पांच बैंक की तरफ से आने वाले म्यूचुअल फंड का नाम बताया है। ऐसा बताने का उद्देश्य मेरा यह था कि ये जो बैंक है ना, ये बहुत ही कॉमन है और लगभग हर जगह पर अवेलेबल होते हैं और मुझे उम्मीद है कि ज़्यादातर लोगों का जो बैंक अकाउंट है इन्हीं सारे बैंक में होता भी है। इसीलिए मैंने इन पांच बैंक की तरफ से जो आने वाले म्यूचुअल फंड है उनका नाम बताया। तो अगर आप bank wale mutual fund में निवेश करते हैं तो जैसा कि मैंने कहा कि आप जा करके यहाँ से हेल्प ले सकते हैं। अगर आपको हेल्प नहीं मिलता है तो कम से कम ये ज़रूर ये बता देंगे कि आपको हेल्प कहाँ से मिल सकता है। लेकिन अगर बात करूँ ये प्राइवेट बैंक वालों की ना, तो भाई ये भरसक कोशिश करते हैं कि आपको हर संभव मदद की जाए। अगर उनके पास सर्विस अवेलेबल भी नहीं होगा तो जहाँ से आपको सर्विस मिल सकता है वहाँ से पूरी मदद करने की ये कोशिश करते हैं। लेकिन इस वीडियो के आखिर में एक बात मैं और आप सभी को बता दूं कि म्यूचुअल फंड में निवेश करने का एकमात्र हमारा क्राइटेरिया बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि हमें बैंक की तरफ से आने वाले म्यूचुअल फंड में निवेश करना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली के बीच शेयर कीजिएगा ताकि अगर वो भी बैंक वाले बेस्ट म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे होंगे तो उनको भी बड़ी आसानी से पता चल पाए कि कौन से बैंक वाले बेस्ट म्यूचुअल फंड है जिनमें बड़ी आसानी से निवेश किया जा सकता है। और दोस्तों अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो अपने दिनचर्या में बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, stock market को ट्रैक करने के लिए आपके पास समय नहीं है और आपके पास कुछ पैसा है जिसे आप म्यूचुअल फंड में लमसम करने की सोच रहे हैं, लेकिन आप stock market को गिरावट का इंतजार कर रहे हैं, तो इसके लिए मैंने एक Telegram channel बनाया है, जिस Telegram channel का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। उस Telegram चैनल के माध्यम से मैं आप सभी को तब नोटिफाई करता हूँ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, जब stock market में गिरावट होती है, म्यूचुअल फंड में लमसम करने का अच्छा मौका होता है। मुझे इस बात को कहते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि बहुत सारे लोगों ने उस Telegram चैनल को ज्वाइन कर लिया है। आप भी ज्वाइन करके देखिए कि कब कब मैंने नोटिफिकेशन दिया है। मैं फालतू का कोई भी पोस्ट उस चैनल पर नहीं डालता हूं। जब भी लमसम करने का अच्छा समय होता है, stock market में गिरावट होता है, तभी मैं उस चैनल पर पोस्ट डालता हूं। तो आप जा करके ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा अगर आप सही समय पे लमसम करने की सोच रहे हैं तो। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही कुछ सोशल मीडिया का लिंक है, उसे भी फॉलो कर लीजिएगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही बेस्ट म्यूचुअल फंड ऐप का लिंक है, उस लिंक के माध्यम से अगर आप उस ऐप को डाउनलोड करते हैं, उसमें रजिस्टर करते हैं, उस ऐप के माध्यम से अगर आप निवेश करते हैं तो मेरी service life time free of cost आप सभी को मिलते रहेगी। जब भी आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो अपने कंफ्यूजन का सोल्यूशन मुझसे फोन करके ले सकते हैं। इस वीडियो के आखिर में बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूँ कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा इसी तरह की किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।